हेलो फ्रेंट्स मैं मनीज आपका स्वागत करता हूँ और आज हम बात करेंगे चैमफर की किसी भी जोब पर हम चैमफर का ओप्रेशन किस तरह से करेंगे और आज हम उसके लिए प्रोग्राम बनाएंगे ओके बनाना वह बनाना है दसा में का टैन इन इन्टु इंटू फोटि फाइव डिग्रि एंगल में और 10 mm का हमको चैंफर बनाना है तो चलिए फ्रेंग्स चुरू करते हैं जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं O001 प्रोग्राम नंबर N1 सिक्वेंस नंबर G28 U0.0 W0.0 मशीन को जो हमारा टूल है वो होम पोजिशन में चला जाएगा T0101 यह हमारा टूल नंबर है वो एक है और उपसेट नंबर भी एक है ठीक है G97 spindle RPM के लिए यूज किया है S 1200 1200 की speed और M03 clockwise direction clockwise direction में घूमने लग जाएगा हमारा spindle ठीक है इसके बाद G0 X40.0 Z2.0 M08 इस ब्लोक को जब रीड करेगी हमारे मशीन तो जो हमारा टूल है वो X में 40 mm पे और Z में 2 mm आगे जो हमारा वर्खपीस है उसके 2 mm आगे आगे खड़ा हो जाएगा और Coolant on हो जाएगा जैसे कि आप drawing में देख रहे हैं मैंने Blue Collective Tool को शोकर रख़ा है और जो ग्रीन के लहर है वो हमारा मसीन का सेंटर है जोब का सेंटर है ठीक है वहां से 40 mm X में और Z में 2 mm प्लस में ठीक है उसके बाद next block है जीवन जैर माइनस 20.0 फीट 0.15 की तो जो हमारा X में 40 mm पे ही टूल रहेगा और Z में माइनस में 20 mm तक ट्रनिंग करते विए चला जाएगा कटिंग करते विए चला जाएगा टूल जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं यहां पे आएक के टूल खड़ा हो जाएगा नेक्स्ट ब्लोक है G1 X 60.0 C 10.0 फीट 0.1 की फीड फ्रेंड मैं पहले यह बताना चाहता हूं कि जो हमारा चैंफर वो तीन तरीके से लगता है मैं अभी टाइफ 1 की बात कर रहा हूं जिसमें मैं C का यूज करके और फीर चैंफर लगा रहा हूं बाकि जो दो अलग टाइप हैं मैं उनका अलग अलग वीडियो में जी कर करूंगा तो अभी हम इस method से chamfer लगा रहे हैं C का use करके तो G1 X 60.0 C 10.0 5.1 जो हमारा tool है dia X में जो है 60.0 पे चला जाएगा cutting करते हुए 10 mm का chamfer बना देगा उसके बात जो हमारा next block है वो है Z-110.0 F.15 इसको read करके हमारा tool 110 mm तक turning करते हैं हुए चला जाएगा ये Z में 110 ही क्यों आया जो हमारी first length है turning की वो है 20 mm और 10 mm हमारा जो chamfer है उसकी length है 20 plus 10 30 mm और 80 mm हमको और आगे turning करना है तो 80 plus 30 mm हो गया 110 ओके फ्रेंज तो 110 तक हम turning करते हुए ले जाएंगे tool को उसके बात जो हमारा next block है वो है G1, U1.0, W1.0 इस block को read करने के बाद हमारा जो machine tool है X में 1 mm उपर हो जाएगा और Z में 1 mm प्लस हो जाएगा उपर होने के बाद में ये जिस तरह से chamfer लगता है उसी तरह से है ये incremental में है उसके बाद G0, Z100.0 इस block को read करके हमारा जो tool है Z में 100 mm आगे खड़ा हो जाएगा जो हमारा जोपर उससे 100 mm आगे उसके बाद home position के लिए G28, U0.0, W0.0 M05, spindle stock हो जाएगा M09 से equivalent off हो जाएगा और M30 से program end and rewind आज के लिए इतना ही friends थैंक्स पर वाचिंग जाएगा जाएगास